अनकत्ता का दुर्गापुजा तो वाल्ड फेमस है। मैं बच्पन से ही देख रहा हूँ। मैं बच्पन से पला बड़ा हूँ, वही पही हूँ। तो जाहिर सी बात है कि 20 साली दुर्गापुजा देखता आया हूँ बच्पन से ही। लेकिन अभी जो कि मुंबई में हूँ। लेकिन मुंबई में एक मिरा रूट के साइड में एक ऐसा एक बेंगॉली असोसियेशन है। जहां पे इतनी उप्सुना दुर्गापुजा होते हैं। मुझे पता भी नहीं था। यहाँ पे आके मतलब ऐसा लगड़ा है कि कॉलकाता में अचानक से शिफ्ट होगा। इसके कुछ ग्लिम्सेज आप लोग के साथ शेयर करना चाहता हूँ। बहुत बढ़िया पैंडल चुपता है वहार। बहुत खुबसुनत तरिके से यहाँ पर एक अरेंजमेंट किया गया है। कितनी खुबसुनत लाइटिंग का नजारा है। आगे से लेके यह पुजा पंडल है। पुजा पंडल के बाहर के हिस्से में हम खड़े हैं अभी। उस साइड से हम आए हैं। अंदर पुजा हो रहा है। एक फंक्शन चल रहा है यह आपने। तो अभी अंदर की दरब जा रहा है। लेफ्ट के साइड में स्टॉल लगा हुआ है। यहां पे कलकट तक फेमस मिठाई। राशोगुल्लास, सुन्देश, गुलाब जामून वगरा सब। लाइन भाइलान यहां पे दिस्ट्रे क्या हुआ है। क्युट लाइड में स्ट्रे के साइड में झालिए को लाइड में भाइड में स्टॉल्लास, सुन्देश, लाइड में झालिए कर दो कर दो कि धूर्गा भूजय का बहुत भबंगाली का एक बहुती पुराना एक उत्सव है जो नुद्धिश्प कर दीची जब कोई पता है कि इंडिया यह बहुत पूरे विश्व में के बहुत बाति जहां जहां भी बंगाली होते बहुत दुर्दांते बनाजाता है तो अच्छा लगता है कि अपने स्टेट के बहार आके अपने स्टेट के बहारों से मिलना है अपने बच्पन से देखके बड़े हुए कि अपने उसर में फिर से शडीक होना है एक बहुत ही अलग सा एक experience है सोचा नहीं था मुंबाई में ऐसे मतलब एक association मिल जाएगा यह है पंडाल का entrance view यहां से पंडाल शुरू होता है महाराश्च खासकर मुंबाई की बंगॉली यहां पर और अगनाइस कते हैं दुगापुच्छ यू थो यह कोई नई बात नहीं है मेरे लिए बच्पन से मैं यह देखी बड़ा हूँ और कलकते में राने वाला बंगाली यह सब देखी बड़ा हूँ जाहिर सी बात है लेकिन अच्छा लगए लुंबाई में यह मैं पहली गार एक्सपरियेंस कर दो अच्छा लगए अलगसा एक एक्सपरियेंस अच्छा लगए बस लुंबई से एक सेंड में कलकत्ता में पाँच पहे हैं झाल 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 जिए जो एक जए झाल झाल झाल